हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग RO ARO की नई भर्ती के बारे में। RO यानी रिव्यू ऑफिसर समीक्षा अधिकारी, ARO यानी कि असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर सहायक समीक्षा अधिकारी। ये भर्ती कराता है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी UPPSC। और ये भर्ती दोस्तों हर साल नहीं आती है, गैप करके आती है। इसका इंतज़ार भी बहुत सारे छात्र करते हैं। पिछली बार 2021 में भर्ती आई थी, उस समय बहुत सारे छात्र फॉर्म नहीं भर पाए थे क्योंकि उनका जो ओ लेवल का रिजल्ट है वो नहीं आया था। अपीयरिंग वालों को एलिजिबल भी नहीं माना गया है, तो इसकी वजह से बहुत सारे छात्र पिछली भर्ती में आवेदन नहीं कर पाए थे और वो अब नई भर्ती के इंतज़ार में है। लगातार वो पूछ रहे हैं कि भर्ती आएगी कि नहीं आएगी, और आएगी तो कब तक आएगी और लगभग कितने पदों पर आएगी। तो सब कुछ मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में, बस लास्ट तक बने रहिए। बात करें इन भर्तियों की कब कब आई हैं पिछले समय में, तो 2010 में भर्ती आई थी, उसके बाद फिर सीधे आई 13 में, 13 के बाद 14 में भी आया था, फिर 15 में नहीं आया, 16 17 में आया, 17 के बाद फिर से सीधे ये भर्ती 21 में आई, 18 19 20 कोई भर्ती नहीं आई। 21 वाली जो भर्ती है उसका प्री हो गया है, मेंस अभी आपका अप्रैल में होना है। उसी 21 वाले की बात कर रहा हूँ। पिछली बार बहुत सारे छात्र आवेदन नहीं कर पाए थे ओ लेवल की रिजल्ट की वजह से। जानकारी दोस्तों निकल कर ये आ रही है कि जो नई भर्ती है RO/ARO 2022 का, वो इसी साल आएगा और बहुत सारे पदों का अधियाचन भी मिल गया है। दोस्तों कुछ समय पहले आपने न्यूज़ ये देखा होगा कि बहुत सारे विभागों में योगी सरकार ने अभियान चलाकर प्रमोशन किया था। उत्तर प्रदेश में लगभग 80 विभाग हैं और उन विभागों में बहुत सारे पदों का प्रमोशन हुआ था, जिसकी वजह से पद रिक्त हुए थे। इसी कड़ी में RO/ARO में भी प्रमोशन हुए थे और यहाँ पर भी बहुत सारे पद खाली हो गए हैं। जो कंप्यूटर असिस्टेंट होते हैं वो दोस्तों बन जाते हैं ARO promotion के थ्रू, ARO RO बन जाते हैं और RO section officer बन जाते हैं। इस तरह से ये प्रमोशन होता है और पद खाली रह जाते हैं। जो 50% जो पद हैं वो प्रमोशन से भरे जा रहे हैं और 50% के लिए नई भर्ती निकलती है जो UPPSC कराता है। और इसी कड़ी में 2022 के लिए बहुत सारे पदों का अधियाचन भी तैयार हो गया है। हालांकि अधियाचन अभी लोक सेवा आयोग नहीं पहुंचा है। किन किन पदों का कितना अधियाचन आया है मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ।
RO सचिवालय का लगभग 65 पदों का अधियाचन, RO chief election commissioner के ऑफिस से जो भर्ती होती है लगभग 22 पदों का अधियाचन, RO राजस्व विभाग में 35 पदों का अधियाचन।
इस तरह से लगभग 110 पदों का अधियाचन तैयार हो चुका है। अभी और भी विभागों में अलग अलग ROs की वैकेंसीज आती हैं, वो भी अधियाचन जल्द भेजा जाएगा। इसमें RO लेखा है, RO Hindi है, RO Urdu है और UPPSC में खुद की भी भर्तियां होती हैं तो वो भर्ती भी इसी में
जुड़ने वाली है। तो इस तरह से देखा जाए तो RO के ही लगभग इस बार 250 के आसपास पद हो सकते हैं। इसी तरह से ARO के 250 से 300 के लगभग पद हो सकते हैं। तो 500 से अधिक पदों पर, ये काफ़ी बड़ी संख्या होती है, 500 से अधिक पदों पर इस बार RO ARO की भर्ती होगी। और ये जो सभी पदों का अधियाचन है, उम्मीद है जुलाई तक लोक सेवा आयोग को मिल जाएगा और अक्टूबर में इसका विज्ञापन निकलने की संभावना है। पिछली भर्ती जो 2021 में आई थी उसमें 228 पद थे, लेकिन दोस्तों उसमें भी खुशखबरी है, वहां पर पदों की संख्या बढ़ गई है। जब तक कि प्री के एग्जाम नहीं हो जाते हैं तब तक इसमें अधियाचन नए जुड़ सकते हैं और उसमें भी पदों की संख्या बढ़ गई है। RO के लगभग 162 पद और ARO के 120, तो लगभग 282 पदों पर इसका फाइनल रिजल्ट आने वाला है। तो इसमें पदों की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन जो नई वाली भर्ती है इसमें बम्पर भर्ती होगी और इसमें सब कुछ ठीक रहा तो 500 से अधिक पदों पर विज्ञापन देखने को मिल सकता है अक्टूबर महीने में। तो 2021 वालों के लिए भी बेस्ट ऑफ लक है, आप अपने मेंस की तैयारी करिए, अप्रैल में ही आपका एग्ज़ाम होगा। 228 पदों का विज्ञापन आया था, फ्रेश जो पद थे, और उसमें 109 पद स्पेशल भी थे जिसमें OBC SC ST को ही मौका मिलना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि पदों की संख्या इसमें बढ़ भी गई है, तो इसमें भी आपको मौका मिलेगा। बाकी जो नए छात्र हैं वो 2022 वैकेंसी का इंतज़ार करें और अपनी तैयारी लगातार करते रहें। इस चैनल के माध्यम से RO, ARO, PCS, LT grade, TGT, PGT, primary, aided junior, UP TET, CTET समेत तमाम जो भर्तियां हैं उसकी जानकारी दी जाती है। इसी तरह की लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.